है। इनफैक्ट pharma शेयर्स और हेल्थ केयर stocks में थोड़ा एक्शन बन भी रहा है। Doctor Lal, Biocon, Auro Pharma, Apollo Hospitals, ये सारे stocks मूवमेंट में है। लुपिन, मेट्रोपोलिस, रेड्डीज, यहाँ पर भी मूव आपको अच्छी आती हुई दिख रही है। तो क्या ट्रिगर है pharma के लिए जो इतनी अच्छी मूव आ रही है? और हमने देखा कि तीन चार खबरें भी थी थ्रू द वीकेंड pharma पर। आइए समझते हैं इसके बारे में नूपुर के साथ। नूपुर बताइए, सडनली pharma कैसे फोकस में आ गया, स्पेशली जो US FDA की तरफ से इन पर फोकस बन रहा है?
बिल्कुल, US FDA की तरफ से इतना फोकस है इन पर और आने वाले कुछ महीनों पर महीनों में भी फोकस रहेगा। लेकिन एक इंटरेस्टिंग यहाँ पर बात है कि ऑब्जर्वेशन आने के बाद भी जो ऑब्जर्वेशन आ रहे हैं, जो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन और जो इनका क्राइटेरिया है, जिस हिसाब से ऑब्जर्वेशन देते हैं, जितनी इनकी गंभीरता होती है ऑब्जर्वेशन की, वो अब कम हो रही है। तो कंपनी का जो कंप्लायंस ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे तो वो काफ़ी पॉजिटिव अब यहाँ पर सामने निकल के आ रहा है। हालांकि एक कंसर्न ये भी है कि US FDA की जो जांच है वो आने वाले समय में काफ़ी बढ़ सकती है। इनफैक्ट ओवर द वीकेंड हमने देखा था कि लुपिन में खबर आई थी जहाँ पे US FDA की जांच हुई थी और कोई ऑब्जर्वेशन नहीं आता। ये एक पॉजिटिव है क्योंकि अब कंपनीज कंप्लायंस के जो लिहाज से या कंप्लायंस के ट्रिगर पे देखें, स्ट्रैटेजी पे देखें तो वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग इन कंपनीज के लिए सामने निकल के आ रहा है। जाइडस में तीन ऑब्जर्वेशन थे पर काफ़ी मिनिमम थे वो। अब ट्रेंड अगर मैं निकालूं US FDA कितनी और जांच कर सकता है तो प्री कोविड लेवल तक ये आंकड़ा जा सकता है। फिलहाल अब तक इस साल में सिर्फ सत्रह जांच हुई है US FDA की तरफ से। हो सकता है ये 330 के पार जाए क्योंकि हमने देखा है 2019 में 330 के पार जाते हुए दिखा था, क्योंकि कंपनीज जो है अपने प्रोडक्ट्स बढ़ाती है, कॉम्प्लेक्स जहां भी प्रोडक्ट्स होते हैं, कॉम्प्लेक्सिटी जहां भी आती है वहां पे US FDA की तरफ से इंटरवेंशन आता है, उनकी तरफ से इंस्पेक्शन आता ही है। लेकिन जिन कंपनीज का यूएस जेनेरिक्स में हाई एक्सपोजर है उन पे ज़्यादा इंपैक्ट हो सकता है, जिसके लिस्ट में ग्लैंड pharma, लुपिन, जाइडस और डॉक्टर लाल डॉक्टर रेड्डीज है। इनफैक्ट जिनका एक्सपोजर यूएस में कम है, जैसे कि सन pharma, सिप्ला, टोरेंट pharma, इन कंपनीज के लिए थोड़ा पॉजिटिव होता है, यहाँ पे इंस्पेक्शन कम आते हैं। कंप्लायंस के हिसाब से देखें तो सबसे अच्छा कंप्लायंस अगर सब आ, सब में आता है तो Gland Pharma, Ajanta Pharma, Alkem, Sun Pharma, JB Chemical, Natco, अगर इनमें ऑब्जर्वेशंस भी आते हैं तो ये फटाफट से कंप्लायंस पूरा करके जो भी जो भी इंस्पेक्शन के बाद सर्टिफिकेट चाहिए वो मिल जाता है। लेकिन लिस्ट स्ट्रॉन्ग कंप्लायंस में देखें तो लुपिन और टोरेंट pharma जैसे कुछ नाम है जहां पे ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। आने वाले टाइम में कौन से stocks कौन से पे इंस्पेक्शन आ सकता है तो उसकी लिस्ट मैंने बनाई है, उसमें कुछ नाम सामने आए जैसे कि Torrent, Lupin, Indoco, Zydus Life Sciences, Ajanta और एल्केम जैसे कुछ stocks है जहाँ पे नियर टर्म में US FDA की तरफ से इंस्पेक्शन आ सकता है।
ओके, तो ये है आपके लिए US FDA की जांच बढ़ने की तैयारी ढेर सारी कंपनियों में, और जो बेहतर कंप्लायंस वाली कंपनियां, और आज भी देख रहे हैं आप हम्म। कम से कम तीन से चार कंपनियों में ये खबर आती हुई दिख रही है कि US FDA की तरफ से किसी न किसी तरह की जांच हो रही है, ऑब्जर्वेशन आ रहे हैं, आपत्तियां आ रही हैं, सुधारते हुए दिख रहे हैं, कुछ अच्छी तो कुछ कम अच्छी खबरें भी आ रही है।
फाइनली कुछ तो हो रहा है, एक्शन हो रहा है, लॉन्ग फॉरगॉटन।
फाइनली एक्शन हो रहा है, ये बढ़िया बात है। तो लंबे समय से जो pharma कंपनियां ये अटकी पड़ी है और वो अब उनका एक्शन बढ़ने की तैयारी।